सो गाइज आज अपने मैथमेटिक्स का एक इंटरेस्टिंग फैक्ट जानेंगे कि why a raise to zero equal to one. तो ये हम एक एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हैं कि a raise to zero one क्यों होता है। तो let's take an example of two. आप सबको पता है कि two to the power one answer आता है, या तो ऐसे लेते हैं कि two to the power two क्या होगा answer, two into two four, two to the power three, two, three times two that is eight, two to the power four that is sixteen. That's mean this is how we write power of two. इस चीज़ के अंदर हम एक पैटर्न ऑब्जर्व करते हैं। पैटर्न ये है कि two to the power four से आपको थ्री पे जाना है, तो इसके जो भी आंसर है two to the power four का, उसको हमें टू से क्या करना पड़ेगा, डिवाइड करना पड़ेगा। तो देखो आप two to the power four sixteen को टू से डिवाइड करूंगा तो आंसर आएगा मुझे एट। अब एट को मैं फिर से टू से डिवाइड करूंगा, आंसर आएगा फोर। अगर मैं फोर को टू फिर से टू से डिवाइड करूंगा तो आंसर आएगा two to the power one का टू। और ऐसे ही मुझे टू को फिर से टू से डिवाइड करूंगा तो मुझे मिलेगा answer two to the power zero that equal to one. तो ये पैटर्न जो है वो ब्रेक ना हो, उसके लिए हमारा जो answer two to the power zero वो क्या होता है, वन। लेकिन वन मोर थिंग, आप उससे भी आगे सोच सकते हो, जैसे कि हमारा two to the power minus one अगर फाइंड करना है तो हमारी पैटर्न क्या है, जो हमारा नेक्स्ट नंबर है उसको टू से डिवाइड करो। तो आप क्या करोगे, वन को टू से डिवाइड करोगे तो आपका आंसर क्या आएगा, वन डिवाइड बाय टू। और वो सबको पता है कि two to the power minus one, one by two हो जाता है। Thank you very much guys. एक जाते जाते एक और एक क्वेश्चन आपके लिए छोड़ के जाता हूँ, वो ये है कि जीरो फैक्टोरियल, आप सबको पता है जीरो फैक्टोरियल, उसका आंसर क्या आता है, वन। अब मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि जैसे हमने समझा कि a raise to zero one होता है, ऐसे ही जीरो फैक्टोरियल भी वन होता है। क्वेश्चन है क्यों? नेक्स्ट रील में हम इसका आंसर जानेंगे। Thank you very much.